मुम्तास मुफ्ती की किताब समय का बंदन से अफसाना रुकावट दिन चड़ता है तो सोचती हूँ कि कैसे खत्म होगा इतना लंबा पहार सलिन वक्त काटना मुश्किल हो रहा है जिसन्दिगी में वो चार्म नहीं रहा मच अडू अबाउट नथिंग दरसल किसी बात का चाओ नहीं रहा क्यूरियॉसिटी नहीं रही अंदर का वो बचा नहीं रहा जो बात बात पर हैरत से आंके पाड़ पाड़ कर देखता था पता नहीं क्या हो गया है क्यूं ऐसे लगता है जिसे खुश्मू और रंग उड़ गए हूँ और खाली भूल की पतिया रह गए हूँ जिसे साथ में पाइट न रहा हूँ सोचती हूँ अभी तो इपता ही थी जिन्दगी में दाखिल हुए दिन चार साल ही हुए थे अभी से ऐसा क्यूं हो गया एक वो दिन थे जब बड़े चाहों से जिन्दगी में कदम रखा था माई गाड क्या दिन थे वो इर्द गिर्द चारों तरफ मीना बाजार लगा हुआ था रोन के दिलचस्पिया रंगीनिया एकसाइटमेंट बस एक ही खोहिश थी कि इस रंगीले मेले में अजादी से घूँ एकसाइटमेंट से चंचंचं करती फिरूँ कोई रोक ना हो टोक ना हो कोई फुचने वाला ना हो चुचाहूं करूं रंगीली बतियों से जोली भर लूँ खुद की मुम बति को दोनों सिरों पर जलाए रखूं एक तमाशा लगाए रखूं रह चलतों को टोटो लूँ आँखों में जांग जांग कर देखूं क्या यह भुही तो नहीं मेरा साथ थी मेरा हमराही जो मेरे बगैर आधा है जिसे मैं पूरा करने के लिए आए हूँ इन दिनों बस एक ही खुआहिश थी एक आर्जू आजादी यू लगता था जैसे जिसे जिन्दकी की तमाम तर रंगीनिया मेरे मुनतजर थी बस रुकावट खतम होने की लेर थी और मेरा घर रुकावट ही रुकावट था ममी और डैडी भी अजीब चोड़ा थे ममी पिसलन ही पिसलन डैडी रोख ही रोख ममी मूवमेंट की दिवानी डैडी स्टेबिलिटी के रसिया दोनों साथ साथ रहते थे पर दूर दूर जीते थे बेचारी ममी उसने डुवैलिटी पाल रखी थी मिया के बोर्डम से बचने का कोई रास्ता भी होता ये डुवैलिटी दर्भूज ऐसी थी उपर से हरी हरी अंदर से लाल लाल डैडी बहुत ही स्टेट फारवर्ट थे बाहिर अंदर का कुछ पता ही ना था उन्होंने कभी सोचा ही ना था कि ऐसा भी हो सकता है कि बाहिर हरा हो और अंदर लाल उन्हें पता ही ना था कि मम्मी दूप च्छाओं भी रही है मुझे टैडी सकत ना पसंद थे खाम खा की रुकाबटें खड़ी करते रहते दूसरों के लिए भी अपने लिए भी मुझे मम्मी भी पसंदना थी ओहों ये क्या हुआ कि अंदर से कुछ बाहर से कुछ जो जीना है तो खुलकर जीओ अलानिया जीओ अपनी कन्विक्शन्स पर शर्माना क्यों पढ़ते क्यों वो तो हिपोक्रेसी हुई ना ओहों मुझे पढ़ते अच्छे नहीं लगते मुलफूफ किरदारों से मुझे जिड़ है मैं कहती हूँ या तो भड़कर जीओ अगर जुरत नहीं तो फिर बुझे रहो पता नहीं क्यूँ शायद उसकी वज़ा ये हो कि मेरा बच्पन पाबंदियों रुकावटों में गुजरा दिल में पाबंदियों के खिलाफ लावा उबलता रहा रिवाल्ड का जजबा बलता रहा मुझे बड़ी हो लेने तो फिर देखूंगी कौन मेरा रास्ता रुकता है उन दिनों सिंदगी में सिर्फ एक आर्स होती एक ख्वाहिश एक जनून आजादी फिर दफ़तन आजादी मिल गई यू जैसे किसी ने खुल जा सिमसिम कह दिया हो मेरे सामने हीरे जवाराद से जग्मक करता गार खुला पड़ा था मैं तो हक्की बक्की रह गए हुआ ये कि बैठे बिठाए डाड़ी की तबियत खराब हो गए हमने हस्पताल की तरफ रश्ट किया लेकिन वो हस्पताल तक ना पहुंच सके उसके पाथ कई दिनों तक कॉंडॉलिंसिस का सिलसला जारी रहा लोग आते रहे चाते रहे दिखावे के लगाओ छूटे आंसू रस्मी हंगामा फिर खामोशी चागे घर में हम दो अकेले रहे गए ममी और मैं चन्द रोस तो हम एक दूसरे का मूँ तक दे रहे फिर ममी ने आंसू पहुंचे नएा हेर स्टाइल बनवाया मेक अप किया और बाहर निकल गई उनके सोशल कॉल्स कुछ ज़्यादा ही बढ़ गए और कल्चरल एक्टिविरेज में कल्चर कम और एक्टिविटी का अंसर बढ़ गया जिन्दगी भर दिल में सुलकती आरजो तफ़तन पूरी हो जाए तो इनसान नौन पलस्ट होकर रह जाता है मैं भी कई एक दिन नौन पलस्ट पैटी रही फिर होश आया तो मैंने जिन्दगी के समंदर में चलांग लका दी एकसाइटमेंट के एक दुफान ने मुझे अपनी कोट में उठा लिया तपेडे जूलने बन गए बन बन जुन जुन करने लगे मेरी गुराउंड कुछ जादा ही मेरी हो गया हसीन तो खेर में थी नहीं नहीं ख्वाहिश थी मेरी दो एक सहेलिया थी जो बनी सची कुड़ियों की तरह बेजान थी हाँ मुझ में एक चाम था पता नहीं कहा था खतुखाल में चार धाल में या बेरन में बस मुझे तो यही पता था के सरे रा जो भी देखता चूंकता दो एक कदम चलता फिर मुड़कर देखता महफिल में लोग आने बहाने गिर भीर लगा लिते गुफटगू में मैंने चूंका देने का तरीक के वारदात अपना रखा था बात बात पर खुद पर इल्जाम धरती अपने कम्या कजिया नमक मिर्च लगा कर बियान करती वो बातें जो नहीं कही जाती बड़ी मासूमित से कह देती बात बता दूं मुझे चीपनस से चिर थी चीप बातें हरकतें चीप लोग बुरे लगते चीप रिलेशन्स बिल्कुल गवारा ना थे पर मुझे मालूम ना था कि एकसाइटमेंट तो खुद चीपनस है ये तो एक पुरकैफ लर्जश है फ्लेशन्स वाइबरेशन है ये वाइबरेशन बाहर के मुझराब से पैदा नहीं होती अंदर के तारों के तनाव से पैदा होती है और अंदर का तनाव हवालगी से नहीं बलके रुक जाने से बढ़ता है काइम रहता है एकसाइटमेंट के पीछे भागो तो अंदर का तनाव धीला बढ़ जाता है जन जन में वो लज़त नहीं रहती दूर भागो तो बढ़ता है जन जन में तरन पैदा होती है excitement चाहे मासूम बादों से खस करो चाहे सरसरी मलाब से वो हड़ फिर कर उसी नकता रूज पर ले जाती है अंग अंग में एक फुल जड़ी चल जाती है फिर एक हवाई जूँ से छूट जाती है पर रंगीन बादों से धराम से जमीन परा गिरती है लाश की धराम excitement की तराश में बारहा मेरे अंदर फुल जड़ईयां चली हवाया जूटी रंगीन बादों में जूलने जूली औ फिर जमीन परा गिरी गिरती है गिरती है साथी के ढूँन में मैंने कही एक आँखों में जांग कर देखा दो एक मलाब भी हुए वो तो होते ही है खराखोटा जानने के लिए सिक्का बजाना ही पड़ता है और बजाओ तो साथ खुद भी बचना पड़ता है खेर फिर एक साथ ही भी मिल गया जैसा कि मैं चाहती थी अमान के रास्ते में भी कोई रोक न थी बाब कुवेट में मुलाजमत करता था माब ने क्टोते बेटे के लिए जी रही थी उसे अमान की हर बात पसंद थी उसे मुकमल आजादी दे रखी थी भरहाल वो अमान था मैं आमन थी नाम भी एक सी तबीयते भी एक सी वैसे मेरा असली नाम तो आमना था पर मुझे ये नाम पसंद न था इसमें मजब की पुवा दी थी मुझे मजब पसंद न था रुकाफटे ही रुकाफटे ये करो फो ना करो यू करो यू ना करो जिसे आजादी की धुन लगी हो वह बला मजब को कैसे अच्छा जाने अच्छा जानना तो और बात है मैं तो उल्टा मजब पर शर्मिंदा शर्मिंदा सी रहती थी मैं समझती थी कि मजब तो एक परसनल मैटर है मैं जानू मेरा खुदा जाने दूसरों को बीच में दखल देने का क्या मतलब फिर ये भी था कि आमना मुझे आमना कहकर बुलाते थे तो मैं महसूस करती थी जैसे तबर्रक हूँ और तबर्रक तो खनकाहों में बनते हैं मुझे खुझ से मुझे को काफूर की बूँ आने लगी जब बड़ी हुई तो मैंने आमना की जगा अपना नाम आमन रख लिया इस चोटी सी तब्दीनी से कितना फर्क पढ़ गया ना तबर्रक रहा ना खनकाह रही और ना मुझे को काफूर की बूँ बिल्कुल ही जैकूलर बन गई हाँ तो आमन मी मेरी तरह रुकावटों का बैरी था कदबुत अच्छा रंग खिला खिला और आंखे आंखे जैसे जूलने हो एक निकाह डाले तो जूलन लगो और फिर आंखों से एक फवार से उड़ती जो भिगो देती इतनी भीग इतनी भीग के डूब जाओ अमान से मिले तो ऐसी भीगी ऐसी भीगी के परों में उड़ान ही न रही उस पर मुझे बहुत होसा आया नहीं मैं किसी को अपनी अजादी सल्ब करने की अजासत नहीं दूँगी ठीक है वो बड़ा एट्रैक्टिव है चार्मिंग है अच्छा साथी है लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि वो मेरी उड़ान को सल्ब कर ले मुझे डी सल्ब कर दे मैंने उसे चैलेंज मान लिया लेकिन चल्द ही उसकी मुस्कान भरी निगाहों ने मुझे अंडे की तरह फैंट कर रख दिया और फिर उस फैंट से हवा लगी कि ख्वाहिश की चाग उबरी उभरती गई उभरती गई और अनजाने में हम एक दूसरे से पैवस्त होने लगे होते गए यूँके एक हो गए जैसे टच बटन के दोनों हिस्से टच करके एक हो जाते हैं कई हफते बलके महीने एकसाइटमेंट के गुम्रू बचते रहे ले बढ़ती रही ताल हलंपत से दर्थ हो गई रक्स तेस से और तेस और तेस कोई रोक न थी टोक न थी ममी बुरा मानने की बचाएश शेह देती थी अमान जब चाहता घर आ जाता ममी ने बुरी प्राविसी दे रखी थी मुझे पता न था कि इतनी अजादी बिराने मेले जाती है मलाब का तवातर बेसारी पैदा कर देता है हम अप्रि मिलते हैं अमान बिला नागा आता है लेकिन उसकी आँकों की फ़ुआर में वो भीग नहीं नजरों में वो जूलने नहीं रहे उसकी हैलों में वो वाले हाना बन नहीं रहा वो इन्बिसात नहीं रही जैसे कुछ पा लिया हो कोई अन्मोल चीज़ क्रीब होता है लेकिन जैसे सरसरी हो खुशी होती है लेकिन बुलबले नहीं उठते वो सुनहरा दुनलका पैदा नहीं होता तार हिलते हैं लेकिन उनमें वो तनाओ नहीं रहा गुंगरु जंचन नहीं करते ताल दर्थ से फिर हलंपत हो गई है हम तोनों के मलाब से जो भीर पैदा होती थी नहीं रही मेला नहीं लगता मुलाकात रूटीन में बदल गई है जब आमान चला जाता है तो मैं बिलकुल डलन ट्रैप होकर रह जाती हूं फिर वक्त हैंग करता है ऐसा मालूम होता है जैसे जिसे जिन्दगी में वो चार्म नहीं रहा ठेहरिये उसके पाओं की चार्प सुनाई दे रही है हाँ वो ही है वो ही चाल कुछ बदली बदली सी लगती है रिलैक्स नहीं अब वो नौक कर रहा है येस कमें हाँ कुछ बदला बदला सा है वो धराम से कुर्सी पर बैट गया है उससे ऐसे देकर मैं खबरा गई हूँ आमन बैड निउस वो कहता है मेरा दिल धक से रह चाता है और मैं मतवका निगाहों से इसकी तरफ देखती हूँ कल अचानक अबा कुवेट से आगे है फिर मैं हैरत से उसकी तरफ देखती हूँ उन्होंने आते ही एलान कर दिया है कि मैं अमान के शादी करने के लिए आया हूँ एक साथ के लिए मैं सुन होकर रह चाती हूँ उसके सर लटका हुआ है जैसे सोच में डूबा हुआ हो वक्त थम गया है सारा कमरा घूमने लगा है अंदर एक तनाव बढ़ता जा रहा है दफ़तन वो सर उठाता है अपनी निगाहे मुझ पर मर्कूस कर देता है एक साथ के लिए उसकी आँखे अंगारों की तरह दहकती है फिर वो उठ पैटता है उसके निगाहों से फवार का एक तुफान उबढ़ता है वही फवार जो भी कोकर रख देती है उडान को सल्ब कर लेती है नहीं नहीं वो कहता है ऐसा नहीं हो सकता ऐसा कभी नहीं होगा आमन कभी नहीं मेरे अंदर एक भीर सी लग जाती है सांस लेना मुश्किल हो जाता है मुझे खामोश दे कर वो चिलाता है आमन तुम मेरे अबबा को नहीं जानती तुम नहीं समझोगी हमारी राह में एक बहुत बड़ी रुकावट हाईल हो गई है बहुत बड़ी रुकावट वो चीखता है मुझे ऐसा लगता है जिसे वो दुख की नहीं बलके फड़ते इन बेसाद की चीख हो उसकी निगाहों में फिकर और घुस्से की बजाए कैफित की फुलचड़ियां चल रही हो मुझे यूं महसूस हो रहा है जिसे मेरे दिल की सूखी हुई पत्यां फिर से हरी हो रही हूँ